कामयाब होने के लिए नहीं, काबिल होने के लिए पढ़ो। सक्सेस के पीछे मत भागो, एक्सेलेंस का पीछा करो। सक्सेस झक मार के तुम्हारे पीछे आएगी।
Subscribe and press the bell icon to never miss any updates.
Hello बच्चों, नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। कैसे सब? I hope आप सब अच्छे से होंगे, मस्ती से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। jee advanced या jee main का जब रिजल्ट आता है तो हम देखते हैं कि इस बच्चे की ये rank आई, किसी बच्चे की कुछ और rank आई, और इस तरीके से आप देखते होंगे कि सबके दिमाग में rank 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 ऐसे चलता रहता है, राइट। और हम कहीं ना कहीं फिर उसको अपने while preparing for IIT-JEE हम उसको अपने मन में डाल लेते हैं कि यार हमारे को अपनी rank इंप्रूव करनी है, हमारे को अपनी rank इंप्रूव करनी है। और जनरली ये देखा भी जाता है जब हम बच्चों से बात कर रहे होते हैं ऑनलाइन या ऑफलाइन, या पेरेंट्स से भी बात हो रही होती है, तो जनरली इस तरह के कमेंट्स ये आते हैं कि सर इस बच्चे की rank जो है इस बार टेस्ट में ये आई है, या फिर हमारा बच्चा सर rank 1 लेकर आ रहा है अपने बैच में, बैच टॉपर है, या इस तरह की बात, या बच्चे कैसे rank को इंप्रूव करें, या बच्चे ही पूछते हैं सर rank को इंप्रूव करने की क्या तरीके हो सकते हैं, या फिर बहुत बार ऐसा आता है कि सर हमारे बैच में तो हमारी rank इतने पे ही आ रही है, तो अब हम किस तरीके से और इंप्रूव कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज समझनी चाहिए कि हमको सही पैरामीटर सेलेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप सही पैरामीटर सेलेक्ट करोगे तभी जाके आपकी वो एनर्जी निकल कर आएगी, या आपके दिमाग में जो आपका जीनियस माइंड सोया हुआ है उसको आप और ज्यादा निखार पाओगे। क्योंकि कहीं ना कहीं आपको ये समझना पड़ेगा कि rank जो है आप किसी coaching institute की बतला रहे हो और उस coaching institute में सारे बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं। जैसे होता यही है कि coaching institute में हम एनरोलमेंट लेते हैं या किसी ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज में भी अगर एनरोलमेंट लेते हैं और वहां जो आपकी rank आ रही होती है, तो इस चीज को सबसे पहले समझना पड़ेगा कि जितने बच्चे jee advanced देते हैं, right, after being qualified from JEE main, तो जरूरी नहीं है कि उस पर्टिकुलर टेस्ट सीरीज में या आपकी कोचिंग में वो सारे के सारे बच्चे एनरोल्ड हो। तो हमारे को सबसे पहले समझना चाहिए कि अगर आपकी किसी coaching institute में rank 1 भी आ रही है, rank 2 भी आ रही है, तो डजेंट मैटर। हमको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो पैरामीटर है, क्योंकि अगर आप सही पैरामीटर सेलेक्ट करोगे तभी अपने आप इंप्रूवमेंट जो है या अपनी एनर्जी जो है सही डायरेक्शन में चैनलाइज करोगे, फोकस करोगे। तो हमारे को ये समझना पड़ेगा कि जो rank है that is not the important parameter, the important parameter is the percentage. अगर आप percentage इंप्रूव करने की बात कर रहे हो तो ही आप सही डायरेक्शन में चल रहे हो। क्योंकि मान लीजिए कि अगर आपकी कोई percentage है पर्टिकुलर, मान लीजिए 50% है, 60% है, 70 है, 75 है, 80% है, कुछ भी इस तरह की percentage अगर आपकी चल रही है, समझ में आएगा, तो हम इस चीज को इंप्रूव करें सो that कि अगर हम फाइनल एग्जाम दें तो उस percentage के तौर पे वो rank आएगा। क्योंकि आज जनरली देखा गया है कि अगर आपके coaching institute में एक अच्छा paper बनता है या आप जिस ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज को एनरोल किए हो उसमें एक अच्छा paper आ रहा है जो jee advanced के रेलेवेंट है, तो वहां जो percentage आपने सिक्योर किया है ऑलमोस्ट वैसा ही percentage जो है आप jee advanced में भी सिक्योर करोगे और उसके हिसाब से ही आपकी rank बनेगी। तो सबसे पहली चीज अपनी दिमाग में फिक्स कर लें आज के बाद कि हम rank के बारे में नहीं बात करेंगे। जब हम प्रिपरेशन कर रहे होंगे हम हमेशा percentage को इंप्रूव करने की बात करेंगे। percentage को किस तरीके से इंप्रूव किया जा सकता है उसके ऊपर सोचेंगे, क्योंकि हो सकता हो कि अगर आपकी बैच में मान लीजिए कि 10 बच्चे हैं, 50 बच्चे हैं, 100 बच्चे हैं, उसमें आपकी कोई पर्टिकुलर rank आ रही हो, लेकिन जरूरी नहीं है कि वही rank IIT के अंदर आए, लेकिन जो percentage है वो सिमिलर percentage जो है आपकी IIT के अंदर आने वाली है। तो ये चीज अपन को दिमाग में अच्छी तरीके से बिठा लेना चाहिए। अभी मैंने बहुत सालों पहले एक coaching institute ज्वाइन किया था जहां पे एक बहुत अच्छी प्रथा थी। प्रथा ऐसे थी कि भाई जो भी बच्चा जो है अच्छा करता है, फेज अपने टॉप करता है, तो उसको मेडल पहनाया जाता था मोटिवेट करने के हिसाब से। तो बच्चों को मोटिवेशन मिलता था कि हाँ भाई अच्छा किया है इसने अपने पर्टिकुलर फेज में और बैच में, और उसके हिसाब से उसको मोटिवेट किया जाता था। एक ऐसा बच्चा था जिसने हर बार अपने फेज में टॉप किया, अपने बैच में टॉप किया, और उसके बावजूद उसका IIT में सिलेक्शन नहीं हो पाया। और उसका सिंपल रीजन था कि उस फेज में जो टॉपर था वो 30 से 40% में टॉप आ जाता था, क्योंकि वहां पे उस बैच में इतना कंपटीशन नहीं था, तो 30 से 40% पे वो टॉपर आ जाता था और हर बार उसको मेडल पहना दिया जाता था। तो ये चीज हो रही थी उसके साथ, और उसको लग रहा था कि उसकी प्रिपरेशन, उसकी जर्नी अच्छी चल रही है, और फाइनली उसका सिलेक्शन भी नहीं हो पाया। तो ये एक सच्ची कहानी है। तो इस पे आपको समझना चाहिए कि अगर आपकी percentage जो है उस लेवल पे चल रही है तो हमको उसको इंप्रूव करना जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है, रादर देन हम अपने rank को इंप्रूव करके शांत हो जाएं, मस्त हो जाएं, खुश हो जाएं। उससे अच्छा है कि हम अपनी percentage को जितना ज्यादा इंप्रूव कर सकते हैं उस पर फोकस करें। percentage को इंप्रूव करने के लिए हमारे को सबसे पहली चीज समझनी पड़ेगी कि हमारी जो पढ़ाई है उसको पकड़ के रखना पड़ेगा। बहुत बार ऐसा हमारे विचार आता है कि percentage सर इंप्रूव नहीं हो रहे हैं, पढ़ाई करने से कोई फायदा नहीं मिल रहा है, तो बार बार दिमाग में ये चलता रहता है। तो फिर लगता है कि यार छोड़ो यार, पढ़ाई करने से कुछ इंप्रूवमेंट हो ही नहीं रहा, percentage बढ़ ही नहीं रहा। तो आपको यहाँ पे ये समझना पड़ेगा, पढ़ने से ही percentage बढ़ेगी। आप ये सोच रहे हो कि percentage बढ़े तो मैं पढ़ूं,
<laughs> Yeah, boy.
ये एक गलत थॉट है। percentage कब बढ़ेगी? जब आप कंसिस्टेंटली पढ़ते रहेंगे। हो सकता हो कि आप किसी पर्टिकुलर लेवल पे हो आज की डेट में, लेकिन आप अगर प्रयास करेंगे तो प्रयास करने से सफलता जरूर मिलती है। एनालिसिस करते रहें। तो हम आज इस वीडियो में इस चीज को समझ चुके होंगे मेरे ख्याल से कि what we need to assure इस percentage जो है उसको इंप्रूव करना है, rather than you improve your rank, और उसी के हिसाब से आपकी ऑल इंडिया rank जो फाइनल है वो बनेगी। Thank you very much, bye bye, take care.